चलिए नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है आपका component of road pavement structure, यानी कि हम कंपोनेंट की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर रोड pavement की बात करूँ तो रोड pavement बनता कैसे है, <coughs> लेयर्स में डिवाइडेड है, ठीक है। अब जो ये सिंगल लेयर्स हैं, हर हर एवरी सिंगल लेयर्स को हम वन बाय वन देख रहे हैं, ठीक है। तो सबसे नीचे जो है वो होता है आपका सॉइल सबग्रेड। अब ये होता क्या है, सॉइल सबग्रेड को आप कहते हैं कि नेचुरल सॉइल, ठीक है। जो नेचुरल सॉइल जो प्रेजेंट है उसी के ऊपर आप लेयर चढ़ाते हैं, जो सबसे नीचे वाली जो लेयर है जिसमें नेचुरल सॉइल प्रेजेंट है उसी को आप सॉइल सबग्रेड कहते हैं, ठीक है। अब <coughs> इसमें देखिए क्या लिखा है, it may define, it may be define as a layer of natural soil prepared and located to serve as a base और support for the various component of layer. तो यानी कि ये जो बॉटम की जो लेयर है जो कि नेचुरल सॉइल है, इसको आप सॉइल सबग्रेड कहते हैं, ठीक है। इसका यूज़ इसलिए है जिसकी वजह से ये आपकी जो लेयर है वो बाकी की रिमेनिंग लेयर्स, अपर लेयर्स को क्या करती है, वो सपोर्ट देती है, ठीक है। अब ये जो सॉइल सबग्रेड इसको आप प्रिपेयर कैसे कर सकते हैं, या तो आप <coughs> इसको आप प्रिपेयर कर सकते हैं, या तो आपने डायरेक्टली क्या किया कि आपने सॉइल को एक्सकेवेट किया कहीं से, ठीक है, और आपने उसको ले कर दिया, ठीक है, क्योंकि ये आपकी नेचुरल सॉइल है, ठीक है। डिपेंड करता है टोपोग्राफी एरिया पे डिपेंड करता है। अगर आपको, आप ऐसे एरिया में अगर आप pavement बना रहे हैं जहाँ पे सॉइल, नेचुरल सॉइल प्रेजेंट नहीं है, तो आप क्या करेंगे, आपने सॉइल एक्सकेवेट किया और उसमें सॉइल फिलिंग कर दी सॉइल की, ठीक है। और अगर उसमें ऑलरेडी प्रेजेंट है तो आप क्या करेंगे, सिंपली आप कुछ नहीं करेंगे, उसके बाद आप सिर्फ सॉइल को लेवल करते हैं, ठीक है। तो ये सबसे नीचे वाली लेयर होती है pavement की, ठीक है, जिसे आप कहते हैं सॉइल सबग्रेड। दो चीज़ें इसमें याद रखनी है, एक तो ये नेचुरल सॉइल है, दूसरा इसका काम क्या है, ये सपोर्ट प्रोवाइड करती है to the other component of layers, ठीक है। अब इसके, इसके फंक्शंस देखते हैं कि क्या क्या करती है। पहला तो obviously it provides an adequate and uniform support to the upper layers, ठीक है। तो सेकंड जो उसका फंक्शन है वो ये है, it distribute the load acting on the pavement on larger scale, ठीक है। तो सबसे, क्योंकि जो सॉइल सबग्रेड है वो सबसे बॉटम में है, तो इस वजह से जो लोड डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो सबसे ज़्यादा एरिया वाइज अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा एरिया ऑक्यूपाई करते हैं आपकी लास्ट वाली लेयर, ठीक है। <coughs> स्टार्टिंग से लोड डिस्ट्रीब्यूट होना शुरू करता है, यानी कि लेयर नंबर वन से, और फिर जैसे जैसे आप डेप्थ में जाएँगे, लेयर टू में जाएँगे, तो वैसे वैसे एरिया बढ़ता रहेगा। तो लेयर टू में ज़्यादा एरिया सब्जेक्टेड होगा लोड की, लोड के लिए, ठीक है। लेयर थ्री में और ज़्यादा एरिया सब्जेक्टेड होगा लोड के लिए, और लेयर फोर में, क्योंकि लेयर फोर जो आपकी क्या है, नेचुरल सॉइल लेयर है जो सबसे बॉटम में है, क्यों सबसे बॉटम में है, इस वजह से सबसे ज़्यादा एरिया में वो लोड आपका क्या होगा, वो डिस्ट्रीब्यूट होगा, ठीक है। इसके बाद <coughs> इसमें लिखा है to behave elastically and adjust itself to the excessive stress conditions, ठीक है। अब ये जो लेयर होती है इलास्टिक होती है। इलास्टिक मतलब ये है कि जब भी लोड लगेगा, स्ट्रेसेस लगेंगे, तो क्या होगा कि जो लेयर्स में क्या है एक्सपेंशन और फर्दर कॉन्ट्रैक्शन होगा, क्योंकि लोड लग रहा है उसमें। तो ये जो लेयर है इट बिहेव्स इलास्टिकली, उसके अकॉर्डिंगली क्या होगा, इसमें डिफॉर्मेशन होंगे, ठीक है। फोर्थ है इसमें to provide good drainage for this purpose subgrade should be given a proper camber. अगर आप चाहते हैं कि जो pavement है, pavement में जब भी पानी पड़े तो वो पानी इफेक्टिवली आपका डिस्चार्ज हो जाए, तो उसके लिए आप क्या करते हैं, आप जो ये लेयर्स होती हैं इसमें आप क्या करते हैं, कैम्बर प्रोवाइड करते हैं। कैम्बर मतलब आपने स्टार्टिंग की यूनिट वन में भी पढ़ा, कैम्बर मतलब यानी कि आपने स्लोप प्रोवाइड कर दिया, ठीक है। उसके बाद ये तो हो गया आपका सबसे नी-, नीचे वाली लेयर, ठीक है, नेचुरल सबग्रेड। अब इसके ऊपर वाली जो जस्ट लेयर है वो होती है आपकी है सब बेस कोर्स, ठीक है। अब इसमें क्या लिखा है, <laughs> a layer of locally available granular material provided in between the soil subgrade and the base course layer to increase the thickness of the pavement at the low cost is termed as sub base course, ठीक है। तो सब बेस कोर्स में क्या है, देखो ये अगेन आपकी एक लेयर है। अब इसको आप बना कैसे रहे हैं, <coughs> इसमें क्या है, locally available of locally available granular material. तो आसपास के एरिया में अगर आपके जो मटेरियल्स हैं उसको आप यूज़ कर लेते हो, एग्रीगेट्स वगैरह आपने यूज़ कर लिया और आपने सिंपली आपने एक और लेयर बिछा दी है, ठीक है। अब ये जो सबग्रेड है ये क्या करते हुए इससे आप pavement की थिकनेस को आप बढ़ा देते हैं और at a lower cost. Lower cost इसलिए कि आपने लोअर लोकली अवेलेबल मटेरियल यानी कि आसपास के जो मटेरियल हैं, आसपास के जो एग्रीगेट्स हैं वो वगैरह आपने यूज़ कर लिए, तो आपको परचेस करना नहीं पड़ा। दूसरा आपकी क्या है कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी आपकी क्या है रिड्यूस हो गई है, इस वजह से जो कॉस्ट है वो आपकी कम निकल के आई है, ठीक है। अब इसके फंक्शन क्या होते हैं, सब बेस कोर्स आप क्यों यूज़ करते हैं, पहला तो है to increase the structural support for the overlying base course and wearing course, ठीक है। तो उसके ऊपर दो लेयर्स और हैं, एक तो बेस कोर्स है और दूसरा वियरिंग कोर्स है, उनको सपोर्ट देने के लिए आप ये यूज़ करते हैं। सेकेंड है to improve the drainage condition, ठीक है, वाटर आपका इफेक्टिवली ड्रेन आउट हो जाए, ठीक है, उसको इम्प्रूव करने के लिए आप सब बेस कोर्स यूज़ करते हैं। फिर इसके बाद जो थर्ड पॉइंट है, to eliminate the frost heave by preventing capillary rise of water, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि अगर मैं सॉइल की बात करूँ, उसके नीचे नेचुरल सॉइल है आपकी, तो नेचुरल सॉइल में क्या है, सॉइल के पार्टिकल्स हैं, पोर्स हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, पानी जो है, क्योंकि वॉइड्स हो गए, ठीक है, सॉइल में तो वॉइड्स होते हैं, तो सबसे नीचे वाली लेयर में क्या हो सकता है कि पानी आपका राइज कर सकता है, ठीक है, by action of capillary rise of water, ठीक है। अब उस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए आपने उसके ऊपर एक अच्छी सी लेयर दे दी है, ठीक है ना, आपने एग्रीगेट की लेयर यूज़ कर ली है, तो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि अगर आपका वाटर राइज करेगा सॉइल के वॉइड से और उसमें एक फ्रीजिंग कंडीशन आ जाए या फिर आपका वाटर फ्रीज कर जाए, तो ऐसी संभावनाएँ कम हो जाएँगी, ठीक है। फोर्थ इसके बाद है to act as a filler material and to increase the thickness of pavement, ठीक है। तो आपने एग्रीगेट को as a filling material use कर लिया, ठीक है, लोकली अवेलेबल मटेरियल को आपने यूज़ किया, ठीक है, फिल कर दिया उसे, और आपने pavement की जो थिकनेस है वो भी आपने इंक्रीज़ कर दी। थिकनेस कैसे इंक्रीज़ कर दी, क्योंकि आप एक और लेयर आपने यूज़ कर ली है, तो ऑब्वियसली जो टोटल थिकनेस है वो भी उसकी इंक्रीज़ हो गई है। To provide economy to the pavement design and construction. अब देखो कॉस्ट जो उसकी निकल के आ रही है वो काफ़ी कम है, तो आपने इकोनॉमी भी दे दी है pavement को। फिर है to save the upper layer of base course and wearing course of road pavement from the detrimental effect of poor quality subgrade, ठीक है। तो उसका मतलब क्या है कि जो उसके ऊपर की जो लेयर्स हैं आपकी बेस कोर्स और वियरिंग कोर्स, ठीक है, उसको आप एक पुअर क्वालिटी सबग्रेड होने से भी आप क्या कर रहे हैं, प्रिवेंट कर रहे हैं, क्योंकि आपने एक तो एक लोकली अवेलेबल मटेरियल आपने एग्रीगेट यूज़ किया, ठीक है, जिसके फ़ायदे आपने जस्ट अभी हमने ऊपर पढ़े हैं, ठीक है, तो जो क्वालिटी है pavement की वो भी इम्प्रूव हो गई है। अब उसके बाद जो सेकंड <coughs> मोस्ट लेयर है वो आपकी है बेस कोर्स, ठीक है। तो बेस कोर्स में क्या है, base course is use to is use in flexible pavement as a layer of boulders और bricks laid over the sub base course, ठीक है। तो ये आपकी पहली तो ये फ्लेक्सिबल pavement में यूज़ होती है। दूसरा ये आप कैसे फॉर्म करते हैं, इसमें आप बोल्डर्स यूज़ करते हैं। बोल्डर्स मतलब ऐसे स्टोन जिनका जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा होता है, या फिर आपने ब्रोकन ब्रिक्स आपने यूज़ कर लिए, ठीक है, ये आप ले करते हैं सब बेस कोर्स में, ठीक है, <coughs> क्योंकि इसके नीचे जो लेयर होती है वो क्या होती है, आपकी सब बेस कोर्स होती है, ठीक है। अभी आप इसलिए यूज़ करते हैं जिसकी वजह से क्या हो, लोड कैरिंग कैपेसिटी जो रोड pavement की है वो तो एक तो इंक्रीज़ होगी, दूसरा वो आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो लोड को for a finite thickness, ठीक है। आपने अच्छी थिकनेस ऑफ pavement में लोड को क्या कर दिया, वो आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, ठीक है। अब इसका जो फंडामेंटल फंक्शन है बेस कोर्स का वो ये है कि मेन इसका ये है कि it provide a stress transmitting medium to spread the surface wheel load acting on the surface course, ठीक है। तो एक तो आपने ये आप यूज़ करते हो एज अ मीडियम, जिसकी वजह से क्योंकि थिकनेस बढ़ चुकी है इस, इस लेयर को यूज़ करने से, ठीक है। तो <coughs> ये एज अ मीडियम यूज़ हुआ है। अब जो लोड डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है वो ओवरऑल लार्जर एरिया में यूज़ हो गया, क्योंकि
क्योंकि कुछ पार्ट जो pavement का है वो तो बेस कोर्स भी क्या कर रही है, वो यूज़ कर रही है, ठीक है। अब ये इसका मेन फंडामेंटल पार्ट क्या हुआ, जैसा जस्ट हमने अभी पढ़ा कि वो it act as a medium, it act as a medium for the transfer of load. अब ये जो सब बेस कोर्स है और बेस कोर्स में डिफरेंस क्या है, ठीक है, वो हम पढ़ने जा रहे हैं। तो पहला सब बेस कोर्स में it is laid over the subgrade layer and the soil of soil of poor bearing capacity, ठीक है। तो सब बेस कोर्स को आप सबग्रेड लेयर के ऊपर यूज़ करते हैं और तब यूज़ करते हैं अगर सॉइल की जो बियरिंग कैपेसिटी है वो काफ़ी क्या है, कमज़ोर है या फिर पुअर है। बेस कोर्स आप यूज़ करते हैं, it is provided over the sub base. Base course आपका बे-, सब बेस के ऊपर यूज़ होता है, ठीक है, या फिर आप इसको डायरेक्टली सबग्रेड लेयर के ऊपर भी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और सब बेस, सब बेस कोर्स को आप, अ, सबग्रेड लेयर के ही ऊपर प्रोवाइड करते हैं, बल्कि बेस कोर्स को आप सबग्रेड और सब बेस कोर्स के ऊपर आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड है it consist of small size graded aggregate, ठीक है। तो इसमें एग्रीगेट के जो पार्टिकल यूज़ होते हैं वो स्मॉल साइज यूज़ होते हैं सब बेस कोर्स में, ठीक है। बट बेस कोर्स में अगर हम बात करें तो साइज ऑफ एग्रीगेट जो यूज़ होता है वो काफ़ी बड़ा होता है अगर हम कंपेयर करें सब बेस कोर्स से, ठीक है। तीसरा जो डिफरेंस है वो ये है कि it is provided with inferior quality of material, ठीक है। अब जो मटेरियल यूज़ होता है सब बेस कोर्स में उसकी क्वालिटी <coughs> ज़्यादा बेटर नहीं होती है, ठीक है। बल्कि बेस कोर्स की अगर हम बात करें तो एक अच्छी क्वालिटी ऑफ एग्रीगेट आपका यूज़ होता है बेस कोर्स में, ठीक है। चौथा जो डिफरेंस है वो ये है कि जो थिकनेस होती है सब बेस कोर्स की वो स्मॉल होती है, बट अगर हम बेस कोर्स की बात करें जो थिकनेस है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। फिर आइए आप फिफ्थ में, लिखा कि it may not be omitted from the road pavement and is not accurately design, ठीक है। अब ये इसकी जो डिज़ाइन का जो पार्ट है सब बेस कोर्स, ये आप ज़्यादातर ये आपका प्रॉपरली डिज़ाइन नहीं होता है। बट अगर हम बेस कोर्स की बात करें कि ये एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, ठीक है, जिसको आप निकाल नहीं सकते हैं, ये तो होना ही होना चाहिए। सब बेस तो आप निकाल भी सकते हैं, नहीं भी निकाल सकते हैं, but base course is an important component, इसको आप निकाल नहीं सकते हैं, ठीक है। और जो इसके डिज़ाइन होती है वो काफ़ी एक्यूरेटली होनी चाहिए।